हेलो स्टूडेंट्स, जय CLC. Myself Kishore Shekhawat, faculty physics, team CLC Sikar. जैसे कि आप जानते हो, हम लोग JEE Main 2019 टू 2020 की जो प्रीवियस पेपर्स हैं उनके जो क्वेश्चंस हैं आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। उसमें जो ट्वेंटीथ लेक्चर है उसमें हम लोग डिस्कस कर रहे थे Electronics है, Communication है, ई एम वेव्स। अभी इन सालों में ये तीन Topic जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं NEET और JEE Main के लिए। तो हम लोग इसके जो क्वेश्चंस हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे आप लोगों को, तो उन सब की अपन अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। साथ में जो आसपास की थ्योरी है उसको भी अपन थोड़ा डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। तो इसमें आप ये सोचो, देखो जितने भी आपने अभी लेक्चर्स पढ़े हैं इसमें, तो जो ये वाला पोर्शन है, इस पोर्शन में 60 के क्वेश्चंस करीब पूछे गए हैं, जिसमें से हम इसके दो पार्ट कर रहे हैं, 1 से 30 और 31 से 60 तक। 1 से 30 का जो पार्ट है वो पार्ट फर्स्ट है, वो अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं। अब हम इसमें स्टार्ट कर रहे हैं 31 से लेकर के 60 तक का। ओके, स्टार्ट करें। तो जो इसका पहला क्वेश्चन अपन ले रहे हैं वो बेटा जी है 31। 31 क्वेश्चन जो है वो है पूरा का पूरा Communication का। देखिए क्वेश्चन है, a signal A cos omega t is transmitted using V naught sine omega t as a carrier wave, the correct amplitude modulated signal is. तो आपसे पूछा है कि इसमें से सही जो आयाम मॉड्यूलेट सिग्नल कौन सा होता है। तो अगर आपने इसमें मॉड्यूलेशन पढ़ा हो तो मॉड्यूलेशन में आप जो रिजल्टेंट इसका बनता है उसमें जो इसका आउटपुट आपको मिलता है उस आउटपुट में तीन पार्ट हुआ करते हैं। ग्राफ अगर आपने ढंग से पढ़ा होगा, जिसमें जो पहला पार्ट है, ये बीच का पार्ट है, लास्ट का पार्ट है। तो यहाँ आपने पढ़ी होगी इसकी फ्रीक्वेंसी होती है, जिसे इसको अपन कहते हैं लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी वाला पार्ट। ये कौन सा आपका अपर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी वाला पार्ट है, और ये होता है कौन सा, जो सिग्नल जिसमें होता है ये कैरियर वेव हुआ करती है। तो इसकी फ्रीक्वेंसी बेटा जी ओमेगा सी है, और ये होती है omega C plus omega M, और ये होती है omega C minus omega M. Complete. तो इसको अपन कह रहे हैं अपर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी, ये आपका है लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी, और ये कैरियर वेव फ्रीक्वेंसी। इसके तीन पार्ट, आउटपुट में तीन पार्ट होते हैं, जिसमें इसका एम्पलीट्यूड तो कितना होता है ए, और इसका होता है ए बाई टू, ये होता है आपका ए बाई टू। तो ऐसा कंपोनेंट सिर्फ एक ही है और कोई सा है ही नहीं इसमें। तो इसका आंसर कौन सा है, सेकंड। ठीक है बेटे, V naught sine omega t. और ये भी आपने पढ़ा होगा कि जो कैरियर वेव होती है वो तो उसी फॉर्म में आउटपुट में आपको मिल जाती है, तो वो सिर्फ और सिर्फ देखो है ही इसमें ही है we not, एक इसमें भी है परंतु इसके साथ दो जो साइड बैंड फ्रीक्वेंसी वाले पार्ट भी होने चाहिए। तो इसमें बिना किसी मैथमेटिक्स के आप इजीली टिक भी कर सकते हो, और इतना ही करना चाहिए, अपने पास समय इतना ही रहता है। ठीक है बेटे, अब बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नेक्स्ट में, क्वेश्चन नंबर 32।
<clears throat> 32 क्वेश्चन देखें आप कि a physical sizes of the transmitter and receiver antenna in a communication system are. एक संचार व्यवस्था के लिए प्रेषक और अभिग्राही एंटीना के लिए जो भौतिक आकार होंगे वो किस पे डिपेंड करते हैं वो है। तो एक तो इसकी अपन थोड़ी हल्की सी बात करें, थ्योरी करें इसकी। जैसे आपने ढंग से पढ़ा हो कि मान लो ये कोई एक एंटीना है, जैसे ही हम इसमें जो amplitude modulated signal after modulation किसी एंटीना से अपन उसको ट्रांसमिट करते हैं, तो ट्रांसमिट करने के लिए जो इसकी लेंथ है, ये जो इसकी लेंथ है बेटा जी, मान लो इसकी लेंथ कितनी स्मॉल एल है, ये स्मॉल एल जो लेंथ है, तो एक्चुअल में होता क्या है कि जैसे इससे जो वेव यहां से ई एम वेव के रूप में जो सिग्नल यहां से बाहर निकलते हैं, उस सिग्नल में प्रॉपर इंफॉर्मेशन के लिए ये सबसे बड़ी शर्त होती है कि जो यहां से वेव जनरेट हो वो वेव कम से कम एक साइकिल पूरा करती हो। इस एक साइकिल में कंप्लीट इंफॉर्मेशन इन्वॉल्व होती है। तो स्टार्टिंग में अब देखो ये एक तरह से एक साइकिल है, तो इसका पूरा का पूरा पार्ट कितना है, एक वेवलेंथ हो गया, एक लैम्डा हो गई। तो सही मायने में तो L जो है वो अप्रोक्सीमेट कितना होना चाहिए, लैम्डा के बराबर होना चाहिए। परंतु आजकल की जो टेक्नोलॉजी है उससे हम क्या करते हैं, जैसे पहले सबसे पहले तो इसी रूप में काम में लिया गया, उसके बाद देखो कि इसका हाफ पार्ट अपन यूज करके इसको अपन इसकी कॉपी कर लें और इसको रिवर्स कर दें, तब भी आप पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकते हो। तो उसके बाद वाले पोर्शन में जब इसको यूज किया गया तो ओनली इसका हाफ पार्ट है तो वो तो लेमडा बाई टू हो गया। तो उस केस में लेमडा जो इसकी एंटीना की जो लेंथ है उसका साइज है वो फिर आप lambda two by lambda by two है वो काम में लेना आपने शुरू करा। तो इससे क्या हुआ, एंटीना की जो साइज है लेंथ है वो घट गई, छोटे एंटीना बढ़ने शुरू हो गए। अब उसके बाद और हाई टेक्नोलॉजी आई तो उसमें क्या करा बेटा जी, इसका जो वन फोर्थ पार्ट है, इसका वन फोर्थ जो पार्ट है बेटा जी, इसका वन फोर्थ पार्ट है उसको सबसे पहले इसको इसी रूप में इसको आपने कॉपी करा, इसको रिवर्स करके फिर इसको कॉपी कर दिया। तो आप इससे भी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन है वो जनरेट कर सकते हो, कहीं से आप उसको ऑब्टेन करके उसको आप ट्रांसमिटिंग एंटीना से दूर किसी अदर प्लेसेस के लिए आप भेज सकते हो। तो अब जो कंप्लीट, अब इससे छोटा आप नहीं कर सकते, इस छोटा करते फिर आप प्रॉपर इंफॉर्मेशन जनरेट नहीं कर सकते। तो अब यहां देखो जो एंटीना है उसकी जो सबसे जो मैं कहता हूं उसको मिनिमम जो उसकी लेंथ है एंटीना की वो कितनी होनी चाहिए, लेमडा बाई फोर होनी चाहिए। एक तो ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, ठीक है, ये आप कर लोगे। अच्छा, अब दूसरा ये है कि जो इसमें साइज ऑफ एंटीना बेटा जी है एल, तो एल मिनिमम जो भी हो वो लेमडा के प्रोपोर्शनल है, लेमडा के प्रोपोर्शनल, और लेमडा के प्रोपोर्शनल है तो बेटा जी ये भी तो लेमडा किसके होता है, फ्रीक्वेंसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल।
फ्रीक्वेंसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आपका इसमें क्वेश्चन था कि इसकी जो आकार है ना, इसको लेंथ है वो किस पे डिपेंड करने वाली है, तो लेमडा के तो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और फ्रीक्वेंसी के है इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आपका आंसर, अच्छा अब ये फ्रीक्वेंसी कौन सी होती है, फ्रीक्वेंसी कौन सी होती है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो अपन सिग्नल जनरेट करते हैं, जिनको सिग्नल को संकेत को भेजना होता है उसकी फ्रीक्वेंसी है, या हम जिस सिग्नल को किसी कैरियर वेव पे ओवरलैप करके फिर जो बनाते हैं एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव, उसकी फ्रीक्वेंसी होती है। तो वहां आपने पढ़ा होगा कि जो एक तो हम लेते हैं इसमें कौन सी दो तरह की फ्रीक्वेंसी होती है बेटा जी। एक तो इसमें होती है आपकी संकेत आवृत्ति, सिग्नल मैं कहता हूं उसको, यानी एक तो है सिग्नल फ्रीक्वेंसी और हम इसको कैरियर पे करते हैं ओवरलैप। ओवरलैप करने के पश्चात आपने पढ़ा होगा एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में जो रिजल्टेंट फ्रीक्वेंसी होती है वो कैरियर के अनुसार ही होती है, एफ सी होती है। तो जो संकेत जाने वाला होता है, जो हम ट्रांसमिट करते हैं या जो रिसीव करते हैं, वो तो फ्रीक्वेंसी कौन से वाली है, एफ सी है। इसका मतलब ये फ्रीक्वेंसी किसकी होनी चाहिए, वाहक तरंग की। तो वाहक की तरंग की जो आवृत्ति है उसके कैसा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो अब आपका आंसर देखो, proportional to carrier wave frequency गलत है, inversely proportional to carrier wave frequency, ये इसका राइट आंसर है। ओके, बढ़े आगे। हाँ तो बेटे जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़े, 33 क्वेश्चन पढ़े। A message signal of frequency 100 megahertz and peak voltage this is used to execute amplitude modulation on a carrier wave of frequency this and peak voltage 400 volt. The modulation index and difference between the two sideband frequencies are. तो मॉड्यूलेशन का एक बहुत प्यारा प्रश्न है। इसमें एक तो आपसे पूछा है मॉड्यूलेशन इंडेक्स म्यू। म्यू बेटा जी होता है क्या है, वो होता है आपका E C by sorry E M by E C. ये मैसेज सिग्नल है उसका वोल्टेज, ये कौन सा आपका कैरियर वेव का वोल्टेज। ई एम दे रखा है अपने को 100 वोल्ट, ई सी आपको दे रखा है बेटा जी कितना 400। तो 100 इससे उड़ाओ तो हमारे पास रहा वन अपॉन फोर, यानी कितना पॉइंट टू फाइव। ये इसका है मॉड्यूलेशन इंडेक्स। और मोस्टली आपने पढ़ा होगा इसका वैल्यू हमेशा एक से कम ही रखा जाता है। दूसरा आपसे पूछा है कि जो साइड बैंड फ्रीक्वेंसी है उनका डिफरेंस, तो साइड बैंड फ्रीक्वेंसी वैसे होती कौन सी है, एक तो है एफ कौन सी अपर, वो होती है बेटा जी F C minus sorry F C plus F M, और एक है बेटा जी एफ लोअर, वो कौन सा है F C minus F M. इनका डिफरेंस, इनका डिफरेंस ही होता है दोनों आवृत्तियों का अंतर। डिफरेंस इसका अपन करेंगे तो ये इसे कैंसिल, तो इसका डबल हो गया, यानी देखो डिफरेंस करता हूँ घटाता हूँ तो ये माइनस, ये बेटा माइनस, ये प्लस हो गया ना, ये इसे कैंसिल, दोनों को डबल कर दो, तो इनका जो डेल्टा, मैं इसको बोलता हूँ बैंडविड्थ, तो इसको या तो आप बैंडविड्थ कह दो, तो बैंडविड्थ हमारे पास कितना बेटा जी है टू एफ एम। एफ एम कितना है मैसेज का फ्रीक्वेंसी कितनी है, 100 मेगाहर्ट्ज, इसका डबल, तो वो हो चुका आपका 200 मेगाहर्ट्ज। इसको बदल लें आप 10 की पावर्स में, 10 की पावर 6 इसमें है, 2 यहाँ आ चुकी है तो 8, तो 2 into ten to power eight, ये इसका राइट आंसर है, 2 into ten to power eight. Yellow साहब इसका आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। ठीक है बेटे, बढ़े आगे आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 34 पे। 34 जो क्वेश्चन है उसमें देखें, यहाँ बिल्कुल एक ये Electromagnetic Waves जो आप पढ़ते हैं जिसमें सबसे कम लोग अपन ध्यान देते हैं, और हर बार देखो आप चाहे बोर्ड का एग्जाम हो चाहे आपका NEET या JEE Main का एग्जाम हो, ये मैच द कॉलम का क्वेश्चन एक बिल्कुल फिक्स होता है, जिसमें ई एम जो वेव है उनका यूजेज जो होता है उसके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो आपसे पूछा है given below in the left column are different modes of communication using the kind of waves given the right column. आपको इसको सिर्फ मैच करना है, तो मैच आपको इसमें करना है बेटे जी। तो आप जानते होंगे इसमें कि जो ऑप्टिकल फाइबर्स होती हैं, ऑप्टिकल फाइबर बेटा जी होता है उसमें इंफ्रारेड जो वेव है वो यूज की जाती हैं। ऑप्टिकल फाइबर केबल में इंफ्रारेड वेव यूज होती है, बिल्कुल फिक्स है, इसमें कोई सोचना ही नहीं है। राडार जो है उसमें देखें, राडार के अंदर आप कौन सी वेव यूज करते हो, तो राडार के अंदर होती हैं रेडियो वेव्स। राडार में कौन सा बेटा जी, रेडियो वेव होती है, कोई इशू नहीं है। सोनार सिस्टम है तो सोनार में आप यूज करते हो कौन सी, साउंड वेव, वो भी कौन सी, अल्ट्रासाउंड वेव्स। अच्छा जी, मोबाइल फोन जो है उसमें जो वेव कौन सी होती हैं यूज, वो होती है बेटा जी माइक्रोवेव्स। तो ओनली अब ये बहुत एक अच्छा सा क्वेश्चन याद करने वाला है, इसको आप मैच कर दो प्रॉपर, आप इसका आंसर मिला लो, चेक कर लो, आंसर आपका मिल जाएगा। ठीक है बेटे, बढ़े आगे। अब आते हैं पर क्वेश्चन नंबर 35 पर। 35 क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है in an amplitude modulation circuit the carrier wave is given by this while modulating signal is given by this. ये तो मैसेज सिग्नल और ये है आपका कैरियर वेव। इसमें एक हल्का सा मिसप्रिंट है जिसको आप दूर कर लेंगे। यहां बेटा जी है ये 2000 नहीं, ये है 20,000 पाई टी। तो आपसे पूछा इसमें क्या the value of modulation index and lower side band frequency. ठीक है, तो एक तो आपसे पूछा है म्यू, म्यू तो बेटा जी होता है क्या आपका E M by E C. E M, E M बेटा हमारे पास है, इसका वैल्यू देखो 2, ई सी कितना है 4, तो 2 बाई 4 यानी 1 बाई 2, इसका मतलब हो चुका 0.5। ये तो है इसका मॉड्यूलेशन इंडेक्स। उसके बाद हमसे क्या पूछा जा रहा है, वो पूछ रहा है हमसे लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी, और वो भी किसमें, हर्ट्ज में है। तो लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी जो है उसका वैल्यू कितना है बेटा जी, F C minus F M.
एफ सी कितना चेक करो, तो एफ सी आप देखें इससे निकालें, यह है ट्वेंटी थाउजेंड पाई टी, तो आप यहां लिखें two pi F C into T, इससे अपन कंपेयर करेंगे, टी से टी कैंसिल हो गया, पाई से पाई को उड़ा दूं, तो टू एफ सी कितना हमारे पास है बेटे ट्वेंटी थाउजेंड, तो इससे एफ सी कितना हुआ इसका हाफ, यानी ट्वेंटी का हो गया टेन थाउजेंड, तो एफ सी को अपन लिख दें ten thousand mean ten kilo hertz, दस किलो हर्ज, दस हजार इसकी है एफ सी। फिर अपन निकालते हैं इससे इसके मैसेज की फ्रीक्वेंसी एफ एम, तो एफ एम को भी वैसे चेक करो, देखो यहां मैं इसको लिखूं, देखो two pi F M into T, T से टी कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल, तो टू एफ एम कितना हमारे पास बेटे जी टू थाउजेंड, दो हजार है। इससे अपन टू से इसको डिवाइड करें तो एफ एम हमारे पास कितना एक हजार, यानी एफ एम का वैल्यू हमें मिल चुका है एक हजार, बोले तो एक किलो हर्ज। हमें एफ सी मिल गया, एफ एम मिला। अब आपको निकालना है क्या है, लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी, उनका डिफरेंस है दस में से घटा दो कितना हुआ नाइन किलो हर्ज, ये इसका प्रॉपर आंसर है। तो एफ एम से इससे अपने एफ एल भी निकालिए बेटे जी और म्यू भी आपने निकाला, तो इसका आंसर मैच करो पॉइंट फाइव और नाइन, पॉइंट फाइव और नाइन, ये इसका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में आपसे पूछा है mobility of electrons in a semiconductor is defined as the ratio of their drift velocity to the applied electric field. Okay, if for an n-type semiconductor the density of electrons is this and their mobility is this, both are in SI system, then the resistivity of semiconductor, since it is an n-type semiconductor, contribution of holes is ignored, यानी ओनली अपने को इलेक्ट्रॉन्स है उनका ही कंट्रीब्यूशन है वो काम में लेना है। तो आपसे पूछा है इसकी रेजिस्टिविटी कितनी है। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस में देखो आप ये जानते हो microscopic form of Ohm's law, तो J is equal to आप पढ़ते हैं सिग्मा इंटू ई, पढ़ते हो बेटा जी, J होता है I अपॉन A। अब I क्या होती है, I होती है आपने पढ़ा होगा N E A into V D, V D होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी और उसका वैल्यू होता है mu into E upon A. इसको मैं ए से उड़ा दूं तो हमारे पास J की वैल्यू सिग्मा ई आ गई। अब देखो अगर इसका मैं इस्तेमाल करता हूं तो यहाँ ई से ई को यहां से कर दूं कैंसिल, तो हमें यहाँ मिल चुका है सिग्मा। सिग्मा हमारे पास बेटा जी है एन ई म्यू। आपको निकालना है इसमें रो, रो कितना होता है वन अपॉन सिग्मा, तो ये वैल्यू हो गया one upon N E म्यू। क्लियर? ये आपसे पूछा रेजिस्टिविटी। अब वैसे सेमीकंडक्टर की रेजिस्टिविटी अपन टोटल निकालते हैं तो रेजिस्टिविटी यहाँ पे due to holes and due to electrons दोनों के लिए, पर एन टाइप में आप जानते हो मेजोरिटी चार्ज कैरियर कौन है, इलेक्ट्रॉन्स हैं, होल्स बहुत कम होते हैं, इसलिए होल का इफेक्ट अपन ने कर दिया नेग्लेक्ट। तो अब इससे हमारे पास जो रो एन टाइप की बनेगी, क्योंकि इसमें दोनों हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स भी हैं प्लस कौन सा होल्स दोनों का, पर इसको अपन ने क्या कर दिया नेग्लेक्ट। तो ओनली अब ये जो एन और म्यू है वो किसके हैं, होल्स के। वैल्यू पूरी दे रखी है, ई का भी वैल्यू आपको पता है, प्रॉपर आप वैल्यू पुट करें, आंसर इसका निकाल लें, आराम से आ जाएगा। मैथमेटिक्स आप खुद कर लेंगे। बढ़ो आगे, आ जाए क्वेश्चन नंबर 37। 37 क्वेश्चन जो है वो सेमीकंडक्टर है, उससे अपन बनते हैं डायोड्स। डायोड्स का एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जो कि अपन मोस्टली ये क्वेश्चन जो होता है ना, ये क्लास में डिस्कस किया जाता है, ये अपने क्वेश्चंस डिस्कस किया हुआ होता है और मोस्टली अपन बच्चे कर भी लेते हैं। ठीक है बेटे, आ जाओ। क्वेश्चन ये है कि germanium and silicon diodes start conducting at 0.3 volt and 0.7 volt. Germanium है वो तो स्टार्ट कर रहा है कंडक्टिंग कितने 0.3 पर, और सिलिकॉन कर रहा है किसे 0.7 पर। अगर आप इस पे फॉरवर्ड बायस में 0.3 से कम अप्लाई करेंगे, इससे करंट पास नहीं होती है, 0.3 से अधिक या उससे बराबर करेंगे करंट पास होना शुरू हो जाएगी। और ऐसे ही सिलिकॉन जो है वो 0.7 से करंट स्टार्ट करता है, उससे पहले करंट स्टार्ट नहीं करता है। In the following figure if germanium diode connection are reversed the value of V naught changes by. तो जो वी नॉट है इसका वैल्यू कितने से चेंज होगा वो आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन फिर समझ लो, ये सर्किट दे रखा है पहले को, और आपको ये पूछा है कि जर्मेनियम के डायोड को रिवर्स करने के बाद वी नॉट कैसे बदलेगा। तो पहले आपको निकालना है इसी फॉर्म में वी नॉट कितना है, इसको रिवर्स करने के बाद इसका वी नॉट डैश निकालना है, उसका आपको चेंज पता करना है। ओके, आप समझिए, यहाँ बेटा जी कर रखा है ग्राउंडेड, इसका वोल्टेज कितना हुआ 0 वोल्ट। अब देखो इससे जुड़े हुए जितने भी कंडक्टिंग वायर है उन सब का वोल्टेज कितना है 0 वोल्ट है, तो यहाँ भी कितना 0 वोल्ट है, यहाँ भी कितना बेटा 0 वोल्ट ही है। अब ये देखो इसका कौन सा, ये इसका हाई पोटेंशियल एंड है, यानी ये पॉजिटिव प्लेट है नेगेटिव प्लेट है, तो इसका तो वोल्टेज कितना 0 वोल्ट हुआ ना। अब माइनस से प्लस तो वोल्टेज इंक्रीज होता है, ये 12 वोल्ट की बैटरी होने पर यहाँ इसका वोल्टेज 0 है, तो इस पॉइंट का वोल्टेज कितना है, ये है प्लस का 12 वोल्ट। अगर इसको अपन रिवर्स कर देते तो माइनस का 12 हो जाता। अब आप देखें यहाँ 0 है, ये 12 है, दोनों ये कौन सा P type N type P type N type दोनों भी फॉरवर्ड बायसिंग में है। परंतु आपने क्या देखा था कि जर्मेनियम और दोनों यहाँ पे कैसे हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। जैसे इन दोनों के बीच का वोल्टेज अपन इंक्रीज करना शुरू करते हैं और जैसे 0.1 वोल्ट किया करंट पास नहीं होती, 0.2 किया करंट पास नहीं होती, 0.3 करा, 0.3 या हल्का सा उससे अधिक करने पर इससे करंट पास हो गई। अब इसका रेजिस्टेंस है ही नहीं, हो गया शॉर्ट सर्किट।
ध्यान सुनना, ये हो गया पॉइंट थ्री अप्लाई होते शॉर्ट सर्किट हो चुका है। तो यहाँ आप देखो जैसे ही शॉर्ट सर्किट हो चुका तो करंट पूरी यहाँ से पास हो गई, उसके बाद इसका यूज नहीं है। इससे पास होने वाले करंट कितनी है, जीरो पहले पार्ट में। तो फर्स्ट पार्ट में करंट जब यहां से पास होगी तो उस समय इस पे ड्रॉप कितना है, point three volt, point three volt इस पे ड्रॉप हो गया। तो 12 वोल्ट में से पॉइंट थ्री वोल्ट इस पे ड्रॉप हो गया, तो रिमेनिंग पार्ट जो है वी नॉट वो बेटा जी कितना है, ट्वेल्व है माइनस पॉइंट थ्री, जो कितना है इलेवन पॉइंट सेवन वोल्ट, ये है वी नॉट. अब इसका दूसरा पार्ट है, वो कह रहा है कि इसको अपन रिवर्स कर दें। इसको रिवर्स करते तो क्या होगा, रिवर्स करने पे अभी हो चुका है फॉरवर्ड से रिवर्स बायस में। रिवर्स बायस होते अब ये बहुत हाई वोल्टेज आने पर ऑपरेट होना शुरू होगा और आप इसमें इनपुट कितना अप्लाई कर रहे हैं, बारह, बारह से ये अब ऑपरेट नहीं होगा। तो अब देखो मजबूरी में क्या होगा, ये रिवर्स बायस में हो चुका है, ये फॉरवर्ड में है ना, अभी रिवर्स होते फिर ये फॉरवर्ड में है, अब इसमें करंट पास नहीं होगी। तो दूसरे वाले पार्ट में क्या होगा, तो दूसरे वाला इसका पार्ट है उसमें देखें, उस पार्ट में उसमें करंट अब यहां से पास होगी, फिर यहां आएगी, इसमें करंट कितना जीरो हो जाएगा। अब करंट इसमें होगी तो इसमें ऑपरेशन या कंडक्टिंग स्टार्ट कब करता है, ये पॉइंट सेवन वोल्ट होने पर कंडक्शन स्टार्ट करता है। तो अब देखो 12 में से पॉइंट सेवन इस पे ड्रॉप होगा तो रिमेनिंग कितना हुआ, तो वी नोट डैश हमारे पास है ट्वेल्व माइनस बेटा जी पॉइंट सेवन, वो है इलेवन पॉइंट थ्री वोल्ट। अब पूछा कि ऐसा करने से वी नोट में कितना चेंज हुआ, तो चेंज अपन निकालेंगे तो डेल्टा वी नोट बाद का माइनस पहले का, तो इसमें से घटाएंगे तो माइनस का पॉइंट फोर वोल्ट। यदि इसकी मोड की बात करते हैं, मोड तो प्लस का होता है तो पॉइंट फोर, तो पॉइंट फोर वोल्ट से इसका जो है मैग्नीट्यूड है वो बदल जाएगा। तो इसका आंसर कितना, पॉइंट फोर वोल्ट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है बेटे जी, बढ़े आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका है, for the circuit shown below the current through the Zener diode is, gender नहीं, ये है आपका जेनर डायोड। तो जेनर डायोड जो होता है उसमें आपने पढ़ा होगा ये हमेशा रिवर्स बायस में ऑपरेट होता है। दूसरी बात, जब इसके अक्रॉस वोल्टेज इसकी जेनर वोल्टेज के बराबर या उससे अधिक हो जाता है तो इसके अक्रॉस वोल्टेज जो आउटपुट होता है वो कांस्टेंट हो जाता है, वो बदलाव उसमें नहीं होता है, चाहे इनपुट आप इससे अधिक कितना भी दे दो, है ना। तो अब आप समझें कि जेनर डायोड है उसके अक्रॉस वोल्टेज तो कितना 50 वोल्ट है, ये तो फिक्स रहना है, इसका मतलब इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, तो 50 वोल्ट हो गया। यहां 10 किलो जो ओम आप लगा रखे हैं, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, ये है 50 वोल्ट, इसलिए इसमें करंट कितनी आई वो आप आराम से निकाल सकते हो, फिफ्टी अपॉन टेन थाउजेंड, टेन की है, यानी इसमें जो करंट आ रही है इसको मैं यहां पे बोल दूं आई, और ये एक तरह से आर होता है, इसमें ये एल है, ये लोड रेजिस्टेंस होता है। I L हमारे पास कितनी है, फिफ्टी अपॉन टेन किलो। इससे उड़ाऊं ये, ये हमारे पास है हजार, इसको ऊपर लाएंगे तो हमारे पास करंट आ गई five milli ampere, one upon thousand यानी दस की पावर ऊपर चलेगी, माइनस का तीन हो गया ना, तो ये पांच मिली एम्पियर करंट इसमें फ्लो कर रही है। बात क्लियर? अब समझो हमने यहाँ पे 120 वोल्ट अप्लाई कर रखा है, इसमें से इस पे ड्रॉप कितना 50 है, तो रिमेनिंग इस पे ड्रॉप हो गया, तो 120 में से 50 आप माइनस करोगे तो इस पे ड्रॉप कितना है 70 वोल्ट, 70 वोल्ट इस पे ड्रॉप है। अब 70 वोल्ट इस पे ड्रॉप है तो इसमें करंट कितनी आई, ये होता है एक तरह से आर एस, तो I S जो करंट इसमें है वो बेटा जी कितना है, देखो 70 अपॉन 5 किलो, 70 अपॉन 5 किलो। अब 70 अपॉन 5 किलो जो है उससे अपन इसकी करंट फाइंड करेंगे तो बेटा जी ये हो चुकी है 70 अपॉन 5 कितना होता है 14 अपॉन कितना है 1000, तो 40 मिली एम्पियर ये इसमें करंट है। अब क्वेश्चन आपका हो चुका है, यहां से करंट कितनी स्टार्ट हो रही है 14 मिली एम्पियर, इसमें से इसमें कितनी जा रही है बेटे जी 5 मिली एम्पियर, तो रिमेनिंग इसमें किरचॉफ्स लॉ अप्लाई करना है। तो अब यहां जो करंट इसमें जा रही है I Z, वो बेटा जी होता है I S minus कौन सी आई, ये बेटा जी एल। I S है कितना 14 मिली एम्पियर माइनस कितना बेटा जी 5 मिली एम्पियर, उसका डिफरेंस कितना 9 मिली एम्पियर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन अभी आपका हो गया। अब बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन 39 में आते हैं। अब ये क्वेश्चन लगातार कैसे इसी ही टाइप के हैं, तो इसमें कॉन्सेप्ट वही एक ही लगता है। In the given circuit the current through Zener diode is close to, approx इसमें से करंट कितनी फ्लो होती है वो आपसे पूछी, इसमें करंट कितनी जा रही है, वही क्वेश्चन अभी पहले वाला ही है। अच्छा जी, ये R2 है, ये भी R2 ही है, दोनों सेम ही है। तो इसमें वापस देखो आपने इनपुट वोल्टेज अप्लाई कर रखा है कितना 12 है, जिसमें से VZ, VZ कितना 10 वोल्ट है। इसका मतलब अभी इन दोनों के बीच वोल्टेज कितना है, ये वोल्टेज है 10 वोल्ट, तो यहाँ इसके अक्रॉस भी वोल्टेज कितना है 10 वोल्ट, इसके अक्रॉस भी वोल्टेज कितना है 10 वोल्ट। तो इसमें करंट कितनी को वो अपन निकाल सकते हैं, इसमें करंट कितनी जा रही है वो भी निकाल सकते हैं, तो दोनों सेम ही है तो करंट इसमें एक के डबल अपन कर लें, कोई इशू नहीं है। फिर देखो 12 में से 12 में से इस पे 10 वोल्ट, इस पे ड्रॉप कितना हुआ, इस पे ड्रॉप जो है वो आप देख पा रहे हैं 2 वोल्ट है, कितना 2 वोल्ट। तो जैसे कि मुझे इसमें करंट निकालनी है I Z, तो I Z हमारे पास क्या आएगी, वो है I S या I one मान लो, जो I S में से आप इन दोनों करंट को माइनस करोगे ना तो ये हो गया टू I L, ये लोड रेजिस्टेंस ही कहलाते हैं। तो I S तो हमारे पास बेटा है two upon two upon five hundred, माइनस जो इस वाले में करंट है वो कितनी है, 10 अपॉन इसका रेजिस्टेंस है 15,000। अब इसको आप सॉल्व कर लें तो अगर मैं इसमें देखो इस वाले को मैं 2 से मल्टीप्लाई करूं, 2 से डिवाइड करूं, ये हो चुका है कितना 1000, तो 4 अपॉन थाउजेंड ये हो चुका आपका 4 milli ampere minus 4 milli ampere. यदि इसमें इसमें ये तो इसका 1000 अलग कर दूं तो 10 अपॉन हमारे पास ये रह गया एक तरह से 10 अपॉन 1.5, 10 अपॉन 1.5। तो जो करंट यहाँ पे आ रही है तो वो तो इससे ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ये संभव ही नहीं है, ये तो ज्यादा वैल्यू आएगा, ये कम है तो ऐसी करंट तो संभव ही नहीं है। तो यहाँ तो आंसर कितना आना चाहिए, ये सर्किट ऑपरेट ही नहीं करेगा तो जीरो। बोलो यहाँ आंसर कितना बेटे जाएगा, जीरो, ये ऑपरेट नहीं करेगा भाई, ये करंट तो कैसे कम रहेगी ज्यादा रहेगी, ये संभव ही नहीं है, ऐसा स्ट्रक्चर संभव ही नहीं है, इसलिए इसका आंसर भी कितना आएगा, जीरो। ओके, बढ़े क्वेश्चन 40 पे आ जाइए। 40 क्वेश्चन आपका है कि the circuit shown below contains two ideal diodes each with a forward resistance of five hundred, sorry, 50 ohm. If the battery voltage is 6 volt, the current through the 100 ohm resistance in ampere is. 100 ohm में से करंट कितनी पास हो रही है, 100 ओम कौन सा है, ये वाला, इसमें आपसे करंट पूछी गई है। देखो अभी ये है आपका माइनस, ये कौन सा प्लस, तो ये कौन सा हाई वोल्टेज लो वोल्टेज, ये, ये आपका हाई और लो, तो ये तो है रिवर्स बायस में ऑपरेट नहीं करेगा, तो इसको तो आप कर दो रिमूव, हटा दो इसको, तो ये काम का ही नहीं है, अनयूजुअल है। अब करंट यहां से इसमें पास होगी तो इसमें कितना रेजिस्टेंस काम आने वाला है। आपको बोला है कि डायोड जो है फॉरवर्ड बायस में 50 ओम रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है, तो अब इस पूरे सर्किट में रेजिस्टेंस कितना है, तो आप देखें सब अब हो चुके हैं सीरीज में, 150 प्लस 50 कितना 2000, सॉरी 200 प्लस कितना 100, तो 300 इसका रेजिस्टेंस आ गया। और नेट वोल्टेज कितना है 6, तो करंट जो यहाँ से पास होगी वो इसमें आएगी, तो ये जो करंट आपसे पूछी है आई, वो है नेट वोल्टेज बेटा कितना 6 volt, 6 volt upon R equivalent वो है कितना 300। तो इसको सॉल्व कर रहे हैं, ये हो गया आपका one upon two hundred, sorry two upon, ये हो गया टू अपॉन हंड्रेड, थ्री से इसको अपन कर दें डिवाइड, तो point zero two, point zero two ये इसका राइट आंसर है, हो जाएगा। बढ़ाएंगे क्वेश्चन में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 41। तो 41 में देखें, the reverse breakdown voltage of a Zener diode is 5.6 volt in the given circuit. तो परिपथ में जीनर की पश्च दिशिक भंजन वोल्टता 5.6 वोल्ट है। तो आपसे पूछा है the current I Z through the Zener diode is, आपको I Z पूछी गई है, वही क्वेश्चन है।
इसका वोल्टेज आपको दे दिया गया है कितना, 5.6, तो 9 में से 5.6 इस पर ड्रॉप हो रहा है, तो इस पर ड्रॉप भी कितना है 5.6। इसमें करंट कितनी पास हो रही है वो अपन निकाल सकते हैं। ये करंट I L वो है बेटा जी कितना 5.6 अपॉन 800। अब 9 में से ये वोल्टेज इस पे, तो इस पे वोल्टेज ड्रॉप कितना बचा, तो 9 माइनस 5.6 वो हो चुका आपका कितना 2.4। तो इस पे वोल्टेज ड्रॉप कितना बेटा जी 2.4 वोल्ट। क्लियर भाई, टोटल आप इतना वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं जिसमें से कुछ ड्रॉप इस पे कुछ इस पे, दोनों आपस में बराबर हैं। ये आपको दे रखा है तो ये आपको निकाला था 9 में से उसको अपन ने करा डिफरेंस। अब आपसे पूछा इतना सा था कि जेनर डायोड में करंट कितनी पास हो रही है, आपको इसमें पूछिए I Z, तो I Z फिर हमारे पास कितनी आने वाली है, तो देखो हम पहले इसमें करंट निकाल लें, ये है हमारे पास 2.4 अपॉन 200 माइनस इसमें करंट कितनी थी 5.6 अपॉन 800। अब इसको सॉल्व कर लें आप, सॉल्व करेंगे तो आपको इसका अच्छा सा आंसर है वो मिल जाएगा। बोलो कर लेंगे आंसर तो, तो एलसीएम वगैरह इसको सॉल्व करना है, इसका आंसर आपका 10 मिली एम्पियर आ जाएगा। भी इसमें टाइम अपन थोड़ा सा बचा लें आपके लिए, ताकि वीडियो देखने में आपका समय ज़्यादा खराब नहीं हो। मैथमेटिक्स आप खुद करना बेटे। अब आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 42 पर। देखें सारे क्वेश्चन उसी टाइप के ही हैं। यहाँ फिर पूछा है the figure represents a voltage regulator circuit using a Zener diode, the breakdown voltage of the Zener diode is 6 volt. इसकी ब्रेकडाउन वोल्टेज आपको दे रखी है 6 volt. Okay, and the load resistance is 4 kilo ohm. यहाँ रेजिस्टेंस आप लगा रखे हैं वो है बेटा जी 4 किलो ओम, ये भी गिवन है। The series resistance of the circuit is 1 kilo ohm, जो सीरीज रेजिस्टेंस है वो है 1 kilo ohm. If the battery voltage VB varies from 8 to 16, यदि इसको हम यहां पर वेरी कर रहे हैं 8 वोल्ट टू 16 वोल्ट, तो आपसे पूछा है what are the minimum and maximum value of the current through Zener diode. तो इससे कम से कम करंट कितनी पास होती है और मैक्सिमम करंट कितनी पास होती है वो आपसे पूछी गई। तो कम से कम तो कब होगी, जब आप इसका एप्लीकेशन जो आप यूज कर रहे हो कम से कम कितना 8 वोल्ट हो, 8 वोल्ट अप्लाई करेंगे तो इसमें करंट कैसे कम से कम होगी, जब 16 अप्लाई करेंगे तो करंट कैसे आएगी मैक्सिमम करंट। अब आप पूरा समझ चुके हो। तो अगर मैं इसमें आपसे यही पूछूं तो इसमें जो I Z यदि आपको निकालनी है मिनिमम, यदि आपको निकालनी है I Z बेटा जी कौन सा मैक्सिमम, तो बस बिल्कुल सीधा सा फॉर्मूला इसका है। जैसे आपको निकालना है इसमें कौन सा मिनिमम, तो आपने इनपुट लिया 8 वोल्ट, 8 में से इस पे 6, इस पे कितना 2, तो इसमें करंट कितनी गई देखो आप, इसमें करंट है 2 अपॉन वन थाउजेंड यानी 1 किलो, माइनस, अब 8 में से 6 इस पे ड्रॉप है, इसी करंट आपको निकालनी है, वो है 6 अपॉन 4 किलो। तो आप देखो यहाँ 1 किलो ये तो है आपका 2 मिली एम्पियर, और ये 6 अपॉन 4 यानी कितना हो गया 1.5, नीचे किलो है तो ये आपका 1.5 मिली एम्पियर आ गई। तो 2 में से आप 1.5 को कर दो माइनस, तो हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आई, 0.5 मिली एम्पियर। ये इसकी है बेटा जी कौन सी, मैंने यहाँ पे इसकी फाइंड कर दी है। पहले आपको सबसे मिनिमम करंट आपको निकाल लिया मैंने। यदि आपको मैक्सिमम निकालनी है तो मैक्सिमम के लिए आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि वोल्टेज आपने कितना अप्लाई करना है, वो है 16 वोल्ट। 16 अप्लाई करने पे इस पे 6, इस पे कितना 10 हो गया। क्लियर। तो अब इसमें करंट आप निकालोगे तो बेटा जी वो तो फिक्स है, ये वाली तो उतनी रहनी है, पर इसमें वोल्टेज आप बदलेंगे तो हमारे पास जो करंट आई देखो ये है 16 6 इस पे 10 इस पे है, तो 10 अपॉन बेटा जी 1 किलो ओम माइनस ये है बेटा 6 अपॉन 6 अपॉन वापिस कितना 4 किलो, तो 10 अपॉन दिस हो गया 10 मिली एम्पियर। 10 में से 6 1.5 घटा दो आप, 10 में से 1.5 आप कर दो माइनस, तो करंट आपकी आ गई 8.5 मिली एम्पियर। तो आंस, इसका आंसर कितना हुआ 0.5 milli ampere and 8.5 milli ampere. बिल्कुल प्यारा प्रश्न है। अच्छा मैं एक बात यहां बताऊं आपको, देखो थ्योरेटिकली कि जेनर डायोड आप यूज करते हो तो जैसे अपन इसका वोल्टेज VZ के बराबर या उससे अधिक करने की ओर बढ़ते हैं तो आप देखिए इसके अक्रॉस वोल्टेज तो फिक्स है, यानी जो करंट इसमें लोड से पास होती है वो तो फिक्स हो चुकी है ना। अब लोड से करंट फिक्स हो चुकी है, फिर अपन इस वोल्टेज बढ़ाते हैं, वोल्टेज आप बढ़ाते हैं तो VZ इस पर ड्रॉप होता है, तो रिमेनिंग वोल्टेज इस पर ड्रॉप हो रहा है, तो उस कंडीशन में ये करंट बढ़ रही है। अब ये करंट बढ़ रही है, ये करंट कौन सी कांस्टेंट है, तो जो बढ़ी हुई करंट अब किससे पास होती है, वो पास होती है IZ से, जेनर डायोड से। और आपने पढ़ा होगा for better regulation by Zener diode the current passing through Zener diode should be 4 और 5 times compare to load current. इससे अच्छे नियंत्रण के लिए, अच्छे वोल्टता नियामक के रूप में काम में लेने के लिए जो जेनर डायोड है उससे पास होने वाले करंट है वो इसकी तुलना में 4 या 5 गुनी होना चाहिए, तब ये अच्छे से प्रॉपर वे में काम करता है। ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखें, थ्योरेटिकली आपसे ये पूछ सकता है। अब हम आते हैं क्वेश्चन 43 पे। वापिस क्वेश्चन उसी टाइप का ही है, यहां लिखा है आपको देखो, Figure shows a DC voltage regulator circuit with a Zener diode of breakdown voltage 6 volt. If the unregulated input voltage varies between 10 volt to 16, then what is the maximum Zener current? या मैक्सिमम पूछिए ओनली, मिनिमम आपको फाइंड नहीं करनी है। जिसमें हम इसको वोल्टेज को कितना कहां से कहां बदल रहे हैं, 10 से 16, इसको हम लोग कन्वर्ट कर रहे हैं, बदल रहे हैं, वो है बेटा जी 10 वोल्ट टू 16 वोल्ट। अच्छा, इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना है, 6 वोल्ट, ये वोल्टेज दे रखा आपको 6 वोल्ट, अगेन वही बात है, तो इस पे ड्रॉप तो फिक्स हो गया, इसका ड्रॉप तो बहुत बेटा जी कितना 6 वोल्ट है, अब 6 में से आपसे करंट पूछी कौन सी है, मैक्सिमम करंट, तो आपको अप्लाई करना है 16। क्लियर? 16 आप यहां अप्लाई करेंगे तो 6 वोल्ट यहां ड्रॉप हो गया, रिमेनिंग किस पे, इस पे ड्रॉप, तो 16 का 6 ड्रॉप यहां, तो इस पे ड्रॉप कितना है 10 वोल्ट। अब करंट आपको निकालनी है, तो जो करंट इसमें पास होती है उसमें से ये माइनस कर दो, ये वाली करंट आपकी शेष रह जाएगी। तो I Z, वो भी बेटा जी कौन सा, मैक्सिमम। उस कंडीशन में यहां मैक्सिमम अप्लाई करा तो यहां वोल्टेज कितना देखो 10 अपॉन 2 किलो माइनस इसमें कितनी है 6 अपॉन 4 किलो। अब ये मैथमेटिक्स आपको आनी चाहिए। 10 अपॉन 2 कितना, 5 अपॉन थाउजेंड, 5 मिली एम्पियर। ये करंट है 5 milli ampere minus 6 upon 4 कितना, 1.5 अपॉन कितना किलो है ना ये, तो इसको भी आप सोल्व करें तो 1.5 मिली एम्पियर। क्लियर? तो 5 में से 1.5 आप कर दो डिफरेंस, माइनस कर दो 3.5, ये इसका बिल्कुल एक शानदार आंसर आपको मिलने जा रहा है। ठीक है बेटे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन 44। यहां लिखा है in the figure potential difference between A and B, A और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है वो आपसे पूछा जा रहा है। वापिस क्वेश्चन वैसा ही है। अच्छा जी, अब देखो यहां अपन अप्लाई कर रहे हैं 30 वोल्ट, ये है 10 किलो, और पूछा अपन से है ए और बी जो है इनके बीच वोल्टेज का डिफरेंस कितना है। ये प्लस माइनस, ये पी भाग इसका एन भाग फॉरवर्ड बायस में है। जब भी आप कभी ऐसे क्वेश्चंस करें, सर्किट में लगा रखा हो पी एन डायोड, बायसिंग कौन सी हो फॉरवर्ड, तो ये ऑपरेशन कंडीशन में होगा। इसको अपन कैसा यूज करेंगे, आइडियल, और इसके आइडियल होने पर इसके जंक्शन के बीच वोल्टेज ड्रॉप अपन कितना लेंगे, जीरो, और इसका रेजिस्टेंस भी अपन क्या लेते हैं, जीरो। इसका मतलब ये एक सिंपल वे में लगा रखा है अपन ने, इससे कोई हमें फर्क नहीं पड़ने वाला है, सिंपल ऐसे ही इसको देख लो। अब आपको ओनली ए और बी के बीच का वोल्टेज डिफरेंस निकालना है, तो आप देखेंगे 10 किलो ओम 10 किलो ओम हमें अभी दिख रहे हैं, उस हिसाब से किस ऑर्डर में है, ये है पैरेलल कॉम्बिनेशन में, तो 10 और 10 कितने हो चुके हैं, 5 किलो ओम। कितना बेटा जी, 5, 5 और 10 फिर किस ऑर्डर में है, वो है सीरीज में। तो अगर मैं इसको रेजिस्टेंस को मान लूं यहाँ पे 10 किलो ओम, ये हो चुका आपका कितना बेटा जी, 5 किलो ओम, तो ये तो है 10 किलो ओम, ये बेटा जी है 5 किलो ओम, और इनके अक्रॉस आपने वोल्टेज अप्लाई कर रखा है वो है 30 वोल्ट। अब ये पॉइंट आपका ए है, ये पॉइंट आपका बी, आपको सिर्फ ए और बी के बीच का वोल्टेज डिफरेंस निकालना है। अब ओनली आपको इस वोल्टेज को डिवाइड करना है, बंटवारा करना है। यहाँ कौन सा कॉम्बिनेशन है, सीरीज। सीरीज में क्या करंट होती है, कांस्टेंट। तो आप जानते हो V is equal to I into R, जिसमें I कैसी है, कांस्टेंट है, सेम है। तो यहाँ V किसके प्रोपोर्शनल, रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल।
इसलिए V1 और V2 का रेशियो जो होगा वो है रेशियो R1 R2, 10 और 5 यानी कितना हो गया दो अनुपात एक, टू रेशियो वन, जिसमें से हमें निकालना कौन सा, इस वाले में इसका कितना है 1, तो आप इसका V2 निकालना है। V2 ही बेटा जी यहाँ पर कौन सा है, VAB है, इसका वैल्यू हमारे पास कितना 1 अपॉन इनका सम कितना 3 इंटू टोटल वोल्टेज कितना 30, उड़ाओ इसका कितना हुआ 10, तो अब आपका आंसर है वो मिल गया जो है 10 वोल्ट। ओके, ये आंसर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 45, ये भी क्वेश्चन वैसे ही है। यहाँ है the current I in the network is, इस करंट को आपसे पूछा गया है, कोई इश्यू नहीं है, चेक कर लो, ये प्लस माइनस करंट यहाँ से चलना चाहिए। अब ये आ गया रिवर्स बायस, इसको हटाओ, यहाँ पे कोई समस्या नहीं है। अब करंट देखो यहाँ से इसमें होते हुए चलेगी, यहाँ की इसमें करंट पास होती नहीं, यहाँ से करंट आएगी, फिर यहाँ इस, ये भी कौन सा रिवर्स बायस में आ गया, ये भी यूज नहीं होगा, तो करंट यहाँ से होते हुए इस तरफ आएगी। अब इस पाथ में आने वाला रेजिस्टेंस है उसको आप कैलकुलेट कर लें, तो ये 5, ये 10, ये 5, ये 10 सब कैसे हैं सीरीज में है, तो 10 और 10 कितना आपके हो चुके हैं, सब सीरीज में है ये, तो 5 और 10 कितना 15 और 15 कितना आपका हो गया 30, 30 ओम इसका टोटल रेजिस्टेंस है। तो करंट हमारे पास इसकी आएगी I is equal to बेटा जी नेट वोल्टेज कितना 9 अपॉन थर्टी, तो चाहो तो आप इसको 9 अपॉन थ्री इंटू वन अपॉन ten कर लो, तो ये हो गया 3, तो point three volt, point three ampere ये इसकी प्रॉपर करंट आ जाएगी। सही है। तो सारे क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं। लास्ट टाइम में अगर Topic को ढंग से अपन पढ़ लेते हैं ना, जो क्रैश कोर्स में अपन ने पढ़ा था उस तरह से आप इसको रिवाइज कर लेते हो तो बिल्कुल आप अपनी मंजिल है उसको आसानी से प्राप्त कर सकते हो। हम आगे क्वेश्चन 46 में क्वेश्चन है टू आइडेंटिकल कैपेसिटर्स। देखो क्वेश्चंस में ज़्यादा इसमें कोई लफड़ा नहीं है। ये कोई कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर को हमने चार्ज कर रखा है। Two identical capacitor A and B charge to the same potential 5 volt. इसको अपने 5 वोल्ट तक यानी V equal to 5 से इसको चार्ज कर रखा है, ये भी V is equal to 5 volt तक अपन ने चार्ज किया हुआ है। Are connected in two different circuits as shown below at time t is equal to 0। इन दोनों को अपन ने डिफरेंट वे से जोड़ रखा है और t equal to 0 पे सर्किट आपको दे रखा है। If the charge on capacitor A and B at time t equal to RC, t equal to RC बेटा जी ये क्या है, ये है टाइम कांस्टेंट, ये इसका मीन लाइफ है, मीन लाइफ है, ये RC DC circuit का मीन लाइफ कहलाता है। और इसमें अगर करंट, सॉरी, इसमें अगर कैपेसिटर डिस्चार्ज हो रहा है, डिस्चार्ज होने पर इस समय के बाद जो चार्ज होता है ना Q, वो कितना होता है, पीक वैल्यू का वन अपॉन ई टाइम्स रह जाता है। अगर डिस्चार्ज हो रहा है तो, डिस्चार्ज नहीं हो रहा है तो कांस्टेंट रहना है, वो अपने को इसमें देखना है। तो ओके, आ जाओ, सबसे पहले देखो ये प्लस माइनस, ये प्लस है तो ये हाई वोल्टेज, ये लो वोल्टेज, ये हाई और लो। अब अगर ये हाई पोटेंशियल पे है, ये लो पोटेंशियल पे है, तो P लो पोटेंशियल पे है और इसका N पार्ट है वो कौन सा हाई पोटेंशियल पे है, ये रिवर्स बायस में है। रिवर्स बायस में है तो नोट ऑपरेशन कंडीशन में है, इससे करंट पास नहीं हो सकती। इसका मतलब अभी पहला जो सर्किट दे रखा है वो सर्किट में कैपेसिटर डिस्चार्ज नहीं होगा। ये डिस्चार्ज कंडीशन में अगर नहीं होगा तो ऑपरेटिंग कंडीशन इसकी है नहीं, इसका मतलब जो चार्ज इस पर स्टोर है वो लगातार कांस्टेंट ही रहेगा। तो इस फर्स्ट वाले में जो चार्ज है वो तो आपका जो कैपेसिटेंस इसकी मान लो C है, इसको V वोल्टेज तक आपने कर रखा है चार्ज, तो इसका Q कितना है, इसका Q जो A है, अगर इसका Q A अपन लिखें वो तो आपका ओनली CV है, तो कांस्टेंट रहेगा, उसमें बदलाव नहीं आएगा। दूसरे वाले में देखो इसको रिवर्स कर रखा है, ये प्लस माइनस है तो देखो ये प्लस एंड हाई वोल्टेज, ये हाई पोटेंशियल, ये लो पोटेंशियल। अभी इसका P भाग, ये कौन सा N भाग, P तो कौन सा हाई पे है और N कैसा आपका है लो वोल्टेज पे, तो फॉरवर्ड बायस में है, ऑपरेशन कंडीशन में आइडियल है, करंट पास होगी। इसका मतलब अभी कैपेसिटर किस मोड में है, ये है आपका डिस्चार्जिंग मोड में। जब डिस्चार्जिंग मोड में है तो यहां से अब इसका लगातार डिस्चार्ज होगा। और आप जानते हो अगर टाइम दे रखा है इसका मीन लाइफ के बराबर, तो मीन लाइफ के बराबर जो इसका क्यू बी बेटा जी है वो कितना होता है, जो क्यू इसका है इनिशियल उसका वन अपॉन ई टाइम्स रह गया, तो सी वी बाई ई रह जाएगा। तो ओनली यहाँ पे डायोड किस बायस में है वो ढंग से आप चेक कर लो, उसके बाद क्वेश्चन बहुत आसान है, हो गया। देखो क्वेश्चन 47, 47 क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, both the diodes used in the circuit shown are assumed to be ideal, दोनों को हमें मानना है ideal, have negligible resistance when these are forward bias. जब फॉरवर्ड में है रेजिस्टेंस, इसमें कोई ड्रॉप, कोई रेजिस्टेंस इसका नहीं है। Built in potential in each diode is 0.7 volt, यानी एक तरह से सिलिकॉन डायोड है और इन दोनों का जो फॉरवर्ड में नी पोटेंशियल, नी वोल्टेज जिस पे ऑपरेशन स्टार्ट करते हैं वो दे रखा अपने को 0.7 वोल्ट। तो आपसे पूछा for the input voltage shown in the figure the voltage at point A is, A point पे वोल्टेज कितना वो आपसे पूछा है, कोई इश्यू नहीं है। यहां आप अप्लाई कितना कर रहे हो 12.7, और ये चेक करो, अगर इसको मानता हूं यहां पर 0 वोल्ट पे ये मान लो कितना है 12.7 पर, तो ये हाई पोटेंशियल लो पोटेंशियल, ये इसका पी भाग, ये एन पा, एन भाग है, एन लो पे है, पी हाई पर है। फॉरवर्ड में, फॉरवर्ड में अगर है तो इस पे ड्रॉप कितना हुआ 0.7 वोल्ट, तो 12.7 में से 0.7 ड्रॉप इस पे होगा, तो रिमेनिंग कितना बेटे जी, रिमेनिंग है इसमें से 12 पॉइंट, ये 7 में से माइनस का 0.7 कर दो तो कितना 12 वोल्ट, 12 वोल्ट इसका क्या है पोटेंशियल ऑफ ए है। ओके, बिल्कुल क्वेश्चन आपका हो चुका, बढ़ाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है 48।
48 में वापस देखो क्वेश्चन है, the circuit shown below is working as a 8 volt DC regulated voltage source when 12 volt is used as, एक तो पहले इसकी लाइन समझना, working as a 8 volt DC regulated voltage source, यानी आप इसमें इनपुट कितना भी अप्लाई कर दो, ये एक तरह से जीनर डायोड ही है और इसका एक तरह से नेट, दोनों का नेट जो वोल्टेज है कौन सा, वी जेड, वो आपको दे दिया एक तरह से कितना, 8 वोल्ट। अब आप अप्लाई करते हो इसमें 12 है, 12 में से इस पे 8 वोल्ट ड्रॉप है, तो ये जो पूरा रेजिस्टेंस है इस पे ड्रॉप कितना है बेटा जी, 4 वोल्ट है ना। 12 में से 8 इस पे तो बचा कितना, 4 वोल्ट। यदि 4 है तो इसमें करंट कितनी पास आई, इसमें करंट है 4 अपॉन, ये दोनों है सीरीज में, कितना 400, 1 अपॉन 100, यानी एक तरह से करंट कितनी 0.01 एम्पियर इसमें करंट ये आ रही है। अब इसमें कोई बाईपास सर्किट है नहीं, तो जो करंट इसमें आ रही है वही करंट इसमें पास हो रही है बेटे, दोनों में करंट सेम हो रही है। अब देखो 8 वोल्ट इन दोनों का नेट है, दोनों देखो आप देखो सीरीज कॉम्बिनेशन में है। अगर 8 वोल्ट इसका नेट है तो 4 वोल्ट इसका है, 4 वोल्ट इसका है। अब पूछा आपसे क्या है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा था power dissipated in milli volt in each diode, प्रत्येक डायोड है इसमें पावर कितनी क्षय हो रही है, कितना इसमें पावर का डिसिपेशन हो रहा है, वो आपसे पूछा। तो पावर, और अपने पास इसमें डायोड के थ्रू पास होने वाला करंट भी है, इसका वोल्टेज भी है, तो पावर P जो है डिसिपेशन वाली वो है V इंटू आई। और पूछिए एक की डायोड की पूछिए, दोनों की नेट नहीं पूछिए, तो एक का ही फाइंड करना है। एक का वोल्टेज कितना बेटे जी, 4 इंटू आई कितनी है, 0.01, 0.01, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.04, ये हो गया आपका वाट। बदलना है इसको कैसे, मिली वाट में है, तो मिली वाट बदलना है तो आप इसको 10 से करो मल्टीप्लाई, 10 से करो डिवाइड। अब देखो ये वाला पार्ट 10 इसको अपन डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया, 0.004 वाट। बदलना है इसको तो बिल्कुल सीधा सा इसका आंसर है वो कितना, 40 मिली वाट आ जाएगा। क्लियर? तो कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो यही अब JEE Main है वो कहां से क्वेश्चन ले रहा है, एक तरह से जीनर डायोड में करंट फाइंड करना क्वेश्चन साइट है, ये, ये आपकी एग्जाम की साइट है, यहां से क्वेश्चन आना ही आना है, तो यहां से अच्छे से प्रैक्टिस करें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन 49, आइए साहब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा, ये क्वेश्चन आपका आ गया ट्रांजिस्टर का, बहुत बेहतरीन प्रश्न है। तो इसमें देखो आप क्वेश्चन में जो पूरी इसकी जो इंफॉर्मेशन है वो शॉर्ट में पहले मैं आपको कर दूं एक्सप्लेन, ताकि अपना इसमें समय है ज़्यादा खराब नहीं हो। ध्यान दें आप, इसमें आपको दे रखा है R C 1 kilo ohm, R C बेटा जी आपको दे रखा है 1 किलो ओम, वीसीसी दे रखा है अपने को कितना 5 वोल्ट फिक्स दे रखा है, कांस्टेंट है।
उसके बाद इसमें आरबी है वो है one thousand, sorry one hundred kilo ohm, ये दे रखा है अपने को 100 किलो ओम। क्लियर, ये वैल्यू अपन लिख दिए। अच्छा, अब आपसे क्वेश्चन क्या करा है, in the figure given that VBB supply can vary from 0 to 5 volt. जो वीबी सप्लाई है इसको अपन क्या कर रहे हैं, 0 वोल्ट से लेकर के 5 वोल्ट तक आप इसको इंक्रीज कर रहे हैं, बदल रहे हैं। वीसीसी वगैरह मैंने आपको बता दी है। बीटा डीसी, यह है beta DC current gain, beta DC आपको दे रखा है इसका 200। तो बीटा इसका वैसे होता क्या है, बीटा बेटा जी होता है output current upon input. Output यहाँ पे कौन सी आईसी है, इनपुट कौन सी आईबी। तो बीटा है बेटा जी वैसे आईसी अपॉन आईबी, इसका वैल्यू आपको दे रखा है 200, ये भी मिल गया, इसमें कोई समस्या नहीं है। अब आपसे पूछा है इसमें क्या है, सब देने के पश्चात द मिनिमम आरबी हमने लिख दिया, आरसी लिखा, वीबीई है 1 वोल्ट, इस पे ड्रॉप कितना हो रहा है वीबीई, इस पे ड्रॉप है 1 volt, 1 volt. The minimum base current, तो आपको बेस करंट जो है उसका वैल्यू कम से कम है वो फाइंड करना है। So transition will go to saturation. अच्छा अच्छा, सबसे बड़ी इसमें इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है, ये होना किसमें चाहिए, सेचुरेशन कंडीशन में होना चाहिए। अब देखो सेचुरेशन के लिए आपने थ्योरेटिकली पढ़ा होगा, सेचुरेशन कंडीशन में वीसीई जो होता है ना बेटा जी, वो कितना होता है, जीरो। ये सेचुरेशन की सबसे बड़ी शर्त है। सेचुरेशन के लिए वीसीई का वैल्यू कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब सुनो, जो वीसीसी आप दे रहे हैं ये हमारे पास इसका आउटपुट सर्किट है। वीसीसी का ड्रॉप किस पे है, आरसी पर, कुछ इस जंक्शन पे था, ये तो जीरो है, इसका मतलब पूरा का पूरा वीसीसी ड्रॉप किस पे हो चुका, आरसी पर। तो आप देखो इसमें करंट कितनी है, आईसी। तो आप इससे आउटपुट से इसका इक्वेशन लिखोगे ना, तो मैं यहां देखो ऐसे करने वाला हूं कि VCC equal to IC RC plus VCE. अब क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार सेचुरेशन कंडीशन में वीसीसी की वीसी कितना आपका जीरो है, तो इससे हम क्या कर सकते हैं, इससे हम लोग आईसी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो आईसी हमारे पास आया वीसीसी अपॉन आरसी, यह है वीसीसी अपॉन बेटा जी आरसी। वीसीसी कितना है, 5 अपॉन आरसी, आरसी हमें क्या दे रखा था बोलो, 1 किलो ओम।
वन किलो, तो फाइव मिली एम्पियर करंट ये आपको मिल चुकी है, कौन सी, आईसी। अब यदि आपको इसमें आईबी फाइंड करनी है तो आईबी में तो कोई बड़ा इश्यू नहीं है, आप इसको सॉल्व करके बीटा आपको दे रखा है, तो बीटा हमारे पास था आईसी अपॉन आईबी, तो इससे मैं आईबी निकाल सकता हूं। देखो इससे अपन आईबी की वैल्यू फाइंड करते हैं, तो आईबी हमारे पास कितना आया, आईसी अपॉन बीटा। आईसी बेटा जी कितना है, five milli ampere upon two hundred बन गया ऐसे से। तो अगर मैं इसको सोल्व करता हूं, ये अगर मैं इसमें देखो यहां पर ये टेन की पावर कितनी, थ्री है, इसमें भी अगर मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई करूं, टेन से इसको डिवाइड कर दूं, इसको मल्टीप्लाई करते ही हो गया आपका फिफ्टी। ध्यान देना मैं इसको ये ये जीरो ये जीरो जीरो इसको मान रहा हूं हजार, हजार चला गया ऊपर, तो ये दस की पावर तीन पहले से इतना ही हो रहा है, ये है पचास बटा दो पच्चीस, तो पच्चीस तो ये हो गया, फिर दस की पावर तीन ये थी माइनस की, ये और होगी तो ये हो गया माइनस का सिक्स, पच्चीस माइक्रो एम्पियर, पच्चीस माइक्रो एम्पियर। तो आई बी हमें मिल चुकी है पच्चीस माइक्रो एम्पियर, पच्चीस माइक्रो एम्पियर। तो इसमें पच्चीस माइक्रो एम्पियर तो इसमें भी है, उसमें भी है, तो दो ऑप्शन हमारे पास आ चुके हैं। कौन सा सही है उसके लिए आपको फिर दूसरी गणना भी करनी पड़ेगी। वो आपसे क्या पूछा है, न्यूनतम आधार धारा आपने याद कर ली, निवेशी सिग्नल जिस पर ट्रांजिस्टर संतृप्त अवस्था में पहुंच जाता है तो कितना है। तो अब इसमें इनपुट अपन ने कितना लगाया है वो आपको पूछा गया है, तो कोई समस्या नहीं भाई। इस पे ड्रॉप कितना है वो आपने निकाल लिया है, इसमें करंट आपने निकाल ली है, तो जो आपने वी इनपुट यहाँ पे दिया है वो वैसे है कितना बेटे जी, वो है V B E plus I C I B R B, बस वी बी ई दे रखा है आपको one volt plus I B R B, इसको अपन फाइंड कर लें। आई बी हमारे पास कितना है, पच्चीस micro ampere into R B, R B मेरे बच्चों है हंड्रेड किलो ओम, तो दस की पावर तीन और दो पाँच, पाँच कर दूं। अब इसको सोल्व कर लीजिए, ये दस की पावर माइनस का पाँच है, माइनस का छः, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉइंट एक रहा, इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो पॉइंट यहाँ आ चुका, तो one plus two point five ये हो गया आपका answer three point five volt, three point five volt. अब इसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। ठीक है बेटे, कर लेंगे ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करते हैं बेटे, फिफ्टी वाला क्वेश्चन है, a common emitter amplifier circuit built using an N an NPN transistor is shown in the figure. Its DC current gain is 250. जो इसका DC current gain है बीटा, बीटा आपको दे रखा है 250।
RC 1 kilo ohm, 1 kilo ohm, VCC 10 volt. What is the minimum base current for VCE to reach saturation? बात वही पहले वाली, फॉर सैचुरेशन संतृप्त अवस्था के लिए VCE should be 0। अगर VCE 0 है तो आप देखेंगे सारे अपने ग्राउंडेड कर रखे हैं, तो इन सब का वैल्यू मतलब 0 वोल्ट है, ये सब 0 वोल्ट पे है। तो VCC अब ड्रॉप किस पे हो रहा है? ओनली RC पे और इस जंक्शन पे। और यहाँ तो अपन कह रहे हैं कि सैचुरेशन कंडीशन में VCE कितना 0 है, इसका मतलब हुआ कि VCC पूरा ड्रॉप किस पे हो रहा है? RC पे हो रहा है। इसलिए इसमें जो करंट होगी, इसमें जो करंट बेटा जी IC होगी, उसको आप यहाँ से फाइंड कर सकते हो, क्योंकि पूरा ड्रॉप ही इसी पे हो चुका है। इसका मतलब VCC is equal to है ICRC। इससे अपन निकालते हैं IC, तो बेटा जी हो गया VCC by RC। अच्छा जी, VCC कितना था हमारे पास? 10 अपॉन ये है 1 किलो ओम, इसका मतलब अपने को IC मिल चुका है 10 मिली एम्पियर। क्लियर? अब आपसे पूछा क्या था कि इस कंडीशन में इसमें IB कितना है, बेस करंट कितनी है। तो बेस करंट निकालने के लिए आप देखो, आपने पढ़ा इसमें जो बीटा होता है वो है क्या, डीसी बीटा कितना है, output current upon input, output current आपका है IC और इनपुट बेटा इस यहाँ कौन सा है IB, और इससे आपको IB find करनी है तो IB हमारे पास हो जाएगा IC upon beta. Value put कर दो, IC हमारे पास थी 10 मिली एम्पियर और बीटा हमारे पास है बेटा जी 250। यदि इसको अपन 4 से मल्टीप्लाई करें, 4 से डिवाइड करें तो ये बन बन चुका आपका 1000। 1000 को ऊपर ले जाएंगे तो 10 की पावर माइनस का 3 और आ जाएगा, तो उससे बन गया कौन सा आपका माइक्रो में, तो ये बेटा जी हो गया 40 माइक्रो एम्पियर। ठीक है, तो इसका आंसर आपको हो जाना चाहिए 40 माइक्रो एम्पियर। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में, अगला क्वेश्चन आपका है 51। 51 में देखो आप पहली बार पढ़ लीजिए क्वेश्चन को। एक NPN transistor is used in common emitter configuration as an amplifier with 1 kilo ohm load. तो NPN transistor है, बाकी कुछ में इसमें कुछ लिखा हुआ नहीं है। बाकी जैसे this produces 3 milli ampere change in collector current, 50 micro ampere change in base current, ये सब आपको दे रखे हैं। तो अपन पहले इसका सर्किट बना लेते हैं। कुछ मेंशन नहीं कर रखा है, इसका मतलब कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन आपको दिया गया है। तो कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन अगर अपन बनाएं तो प्यारे बच्चों ये बेस, ये आपका इमीटर और ये कलेक्टर, और इसके साथ में एक रेजिस्टेंस जोड़ देता हूं, ये आपका आरसी है, इसको हम बोलते हैं लोड रेजिस्टेंस या आउटपुट रेजिस्टेंस, इसको अपन कहते थे आरबी या इनपुट रेजिस्टेंस या बेस रेजिस्टेंस, ये अपन ने यहां पर लगा रखा है। अब देखो क्वेश्चन इसमें आपसे कह रहा है, सारी बातें बता दूं आपको कि जो आरसी अपन यहां लगा रहे हैं वो तो है बेटे जी वन किलो ओम, ओके, और जो आपने यहाँ पे इनपुट में, इनपुट में जो वोल्टेज आप अप्लाई कर रहे हो एसी वोल्टेज, वो है टेन मिली वोल्ट। क्लियर? अच्छा, कुछ चीजें आपको और दे रखी है कि कलेक्टर करंट में अपन ने चेंज किया है डेल्टा आईसी, वो आपको दे रखा है बेटा थ्री मिली एम्पियर, और इससे बेस करंट का चेंज डेल्टा आईबी वो आपको दे रखा है फिफ्टीन माइक्रो एम्पियर। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। तो डेल्टा आईसी यहां जो करंट में चेंज हो रहा है और इसमें जो चेंज हो रहा है उसका रेशियो आपको यहां से निकल सकता है, और इससे आप इसका बीटा एसी फाइंड कर सकते हो। बीटा एसी आप यहां से फाइंड कर सकते हो। तो बीटा एसी प्यारे प्यारे बच्चों हमारे पास कितना होगा, delta IC upon delta IB. कर लेंगे, बिल्कुल वैल्यू सही है। अच्छा अब सुनो, ये सब करने के पश्चात आपको इसमें पूछा है क्या बेटे जी, पूछा है the input resistance and voltage gain are. Input resistance और वोल्टेज गेन आपको फाइंड करना है। तो इनपुट रेजिस्टेंस इसका होगा कितना, इनपुट रेजिस्टेंस के लिए देखो कि अगर मैं लिखूं वी इनपुट, तो वी इनपुट वैसे होगा क्या, I input into R input. तो इनपुट जो आपका सर्किट है उससे अपन इसको फाइंड करेंगे। तो बेटे जी आर इनपुट हमारे पास क्या बनेगा, V input upon I input, यानी इनपुट वाले की करंट। अब आपको दे रखा है, हमने यहाँ वी इनपुट कितना अप्लाई कर रखा है, टेन मिली वोल्ट, और इस वाले में करंट कितनी है, आई बी। आई बी आप देखें है वो ten micro fifteen micro ampere, यह है फिफ्टीन माइक्रो एम्पियर। इससे सॉल्व करके आप इसका इनपुट रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हो, और ये करीब करीब आपका पॉइंट सिक्स सिक्स किलो ओम आ जाएगा। ये आप इजीली कर सकते हैं। ओके, अब आपसे पूछा है इसका वोल्टेज गेन, तो वोल्टेज गेन में ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंस नहीं है। जैसे वोल्टेज गेन आपको फाइंड करना है तो मैं इसको लिखूं ए वी। ए बी होता है क्या, बीटा इंटू बेटा जी R output upon R input. हमने बीटा फाइंड कर रखा है, बताया मैंने आपको delta I C upon delta I value नहीं लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। Delta I C upon delta I B into R output upon R input, सबकी वैल्यू आपको दे रखी है। इन सबको आप पुट करें, सॉल्व करें, और सॉल्व करने से इसकी जो वैल्यू है वो आपको थ्री हंड्रेड है वो मिल जाएगी, जो खुद सॉल्व कर सकते हो। प्रोसेस मैंने आपको सही से समझा दी है, ठीक है बेटे। बढ़े आगे क्वेश्चन फिफ्टी टू।
पढ़ें इसको। An NPN transistor operates as a common emitter amplifier with a power gain of 60 decibel. Power gain आपको दे रखा है 60 डेसिबल। तो डेसिबल में एक तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि इसका जो पावर गेन होता क्या है। तो इसका डेसिबल में पावर गेन होता है बेटा जी, वो होता है आपका 10 लॉग 10 बेस जो I upon I naught. Output कितना है और इनपुट कितना इंटेंसिटी आप दे रखे हैं। इंटेंसिटी पावर के होती है प्रोपोर्शनल, तो आप इसके स्थान पर P upon P naught पे लिख सकते हो। जहां पर P output है, P note है, वो कौन सा आपका इनपुट है। अब ये बेटा है किसमें, ये है ध्यान देना, ये डेसिबल में है। ये जो है वो है किसमें, डेसिबल में है। अब डेसिबल में आपको दे रखा कितना है पावर गेन, वो है बटे 60 डेसिबल। डेसिबल से आप इसको उड़ा सकते हो, 10 से इसको उड़ा दीजिएगा, 6 आ गया। लोग आप इसमें हटाएंगे, जब लोग हटाते हैं तो हमारे पास इससे तो वैल्यू कितनी आ रही है, ये है P upon P naught is equal to ten to power six. ये हमें P output upon P input का वैल्यू मिल गया, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद देखो जो पावर गेन होता है रियल में, ये तो डेसिबल में था, पावर गेन रियल में होता क्या है आप जानते हैं। Power gain amplification of power वो होता है beta square into R output upon R input. Output का रेजिस्टेंस कितना है और इनपुट का कितना है, बीटा आप जानते हो इसमें क्या है, ये करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर है, धारा प्रवर्धन गुणांक कहलाता है कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए। अब ये सब जो है और पावर गेन ये तो हमने फॉर्मूले से बना लिया और हमने फाइंड करा था पावर गेन वो है कितना, वो है बेटा 10 की पावर 6। कितना हुआ, 10 की पावर 6। ओके, अब इससे सोल्व करके आप इसका बीटा है वो फाइंड कर सकते हो। तो देखो बीटा स्क्वायर मेरे पास इतना है, तो इससे अपन सोल्व करेंगे तो देखिए आप बीटा की वैल्यू अपन निकालेंगे तो ये हुआ 10 की power 6 into R input upon R output और इसका रूट। ओके, बताओ तो मुझे 10 की पावर 6 का तो वैसे रूट कितना, 10 की पावर 3 हो गया, बाहर ले लेते हैं। R input upon R output ये आपको दे रखे हैं, इसमें इनपुट रेजिस्टेंस है 100 ओम और आउटपुट कौन सा है 10 किलो ओम। तो इनपुट देखें पहले, इनपुट चलो एक बार मैं पूरा ही साथ लिख देता हूं। आर इनपुट हमारे पास कितना बेटे जी, ये है 100 और ये है आपका 10 की पावर 4, 10,000 है ना, ये हुआ। अब इसको सोल्व करें, देखें इसकी 4 पावर यहां से हटा दूं, 10 की पावर 2 रहेगी, 10 की पावर 4 होगी टोटल, तो 10 की पावर 4 का रूट कितना हुआ 100, यानी 10 की पावर 2, ये इसका हो जाएगा करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर। और आपसे पूछा भी क्या है, धारा लब्धि यानी करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर पूछा गया। बहुत शानदार क्वेश्चन है ये, एक बार फिर देख लें। ये इसमें एक एडिशनल चीज है कि डेसिबल में इसकी अपन लेते हैं करंट, अ, पावर गेन की वैल्यू, वो कितना है, वो आपका होता है, ये डेसिबल में आपको पुट करनी पड़ेगी और ये भी किसमें डेसिबल में है। और इससे अपन क्या कर सकते हैं, जो पावर गेन है वो यहाँ से निकाल लेते हैं, पी आउटपुट अपॉन कौन सा, पी इनपुट। ध्यान दें ये है क्या, वैसे इसको पी अपॉन पी नोट के रूप में लिख रहे हैं, पर रियल में है क्या, ये P output upon P input ही है। इस, इसी को हम कहते हैं पावर गेन। ठीक है, बढ़े आगे। अब आते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 53 में। तो पेज खाली कर लें। ओके, ये क्वेश्चन है, the transfer characteristic curve of a transistor having input and output resistance ten, sorry, hundred ohm and 100 kilo ohm respectively is shown in the figure. The voltage and power gain are respectively. आपको इसमें वोल्टेज गेन और पावर गेन है वो पूछा जा रहा है। पहले ग्राफ देखिए, ग्राफ किसमें है, आईसी वर्सेस आईबी। और ये जो सर्किट है वो तो आपने पढ़ा होगा, ये एनसीईआरटी की बिल्कुल कॉपी है, एनसीईआरटी से लिया गया एक बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो उसमें आपने पढ़ा है कॉमन एमीटर वाले कॉन्फ़िगरेशन में। तो कॉमन एमीटर में एक तो ध्यान दो आप कि कॉमन एमीटर के अंदर जैसे इसको अपन यहाँ पे ई लेते हैं, ये हमारे पास बेटा जी कौन सा बी है और ये है कौन सा सी पार्ट, और इसके साथ आप रेजिस्टेंस भी आउटपुट का और इनपुट का एज्यूम कर सकते हो। ये आपका आरबी या आर इनपुट के रूप में लेते हैं, ये हो गया आपका आरसी या आर आउटपुट के रूप में ले सकते हो। क्लियर। अब इसमें देखो आउटपुट करंट कौन सी है, आईसी, इनपुट कौन करंट कौन सा आपका है, आईबी। इससे अपन क्या निकाल सकते हैं, इससे अपन निकाल सकते हैं इसका करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर। तो ग्राफ में देखो, ग्राफ हमारे पास आईसी अपॉन आईबी है, और इस ग्राफ की हेल्प से देखो, ग्राफ की हेल्प से अपन आगे बढ़े। यहां देखो, इस ग्राफ की हेल्प से इसका बीटा निकाल सकते हैं। बीटा यहाँ पे इस ग्राफ का स्लोप बन जाएगा टेन थीटा। ग्राफ कैसा स्ट्रेट लाइन है तो स्लोप भी कैसा आपका कांस्टेंट है। तो टेन थीटा हम यहां से निकालेंगे। तो देखो यहां पर अगर इसको मैं देखूं तो यहां करंट कौन से लड़के आई सी, ये तो मैं मान लो डेल्टा आई सी बेटा, और ये मान ले कौन सा डेल्टा आई बी। तो डेल्टा आई सी यहां से यहां तक कितनी है देखें आप, यहां करंट कितना देखें आप वाई एक्सिस पर 10, और यहां करंट कितनी है 20। तो डेल्टा आई सी होगा 20 माइनस 10, ये हुआ 10, पर है किसमें मिली एम्पियर में, 10 मिली एम्पियर। और नीचे वाले पोर्शन में यहां से यहां देखेंगे आप तो करंट आप देखो बेस करंट है वो कैसी माइक्रो में है, और एक्स अक्ष पे देखो पहले यहाँ पे कितना 100 और यहाँ कितना आपका है, सॉरी यहाँ तो है 200 और यहाँ कितना आपका 400। तो 400 माइनस 200 ये हो चुका है 200 माइक्रो एम्पियर।
सही है। तो इससे हम लोगों ने डेल्टा आई सी भी निकाल लिया, डेल्टा आई भी निकाल लिया। अब इससे अपन निकालें स्लोप, तो स्लोप टेन थीटा जो है वो है delta I C upon delta I B, तो ten milli upon two hundred micro, सही है। जिसमें से यदि इसको मैं यहां से उड़ा दूं तो मेरे पास रहा one upon twenty, one upon twenty, ठीक है बेटे। तो अब इससे अपन को निकालना क्या है वो देखें आप, इसमें आपको निकालना है वोल्टेज गेन और पावर गेन। तो देखो एक तो है ए वी, वो तो है आपका beta into R output upon R input, ये आपको दे रखे हैं, बीटा मैंने आपको सिखा दिया। ऐसे पर निकालें इसका ए पी, वो है बीटा स्क्वायर इंटू बेटे जी कौन सा R output upon R input. तो फॉर्मूले आराम से बिल्कुल सीधे से हैं, बीटा आपको दे रखा है ही, बीटा मैंने आपको सिखा दिया, आर आउटपुट और आर इनपुट की वैल्यू रखो प्रॉपर, इसकी करो कैलकुलेशन, आपका आंसर बिल्कुल सटीक आ जाएगा। तो समय आप इसका खुद ही यूज कर लें, ठीक है बेटे। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 54। यहां से आगे जो क्वेश्चन हैं वो सारे लॉजिक गेट के हैं, बहुत शानदार क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो देखें आप, इसमें आपसे पूछा क्या जा रहा है, to get output one of R for the given logic circuit the input values must be, इसमें इनपुट वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए। अच्छा, एक तो इसमें करेक्शन करना हल्का सा, करेक्शन ये है इस क्वेश्चन में, यहां जो लॉजिक गेट है वो एंड गेट है। जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसमें ये एंड गेट लगा रखा है, एंड भी साथ में नहीं, एंड के साथ ये आपका नैंड गेट अप्लाई कर रखा है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसको समझें आप, तो आपको निकालना क्या है बेटे जी इसमें कि आउटपुट वन के लिए लॉजिक गेट में इनपुट कौन से हैं वो आपको बताने हैं। आ जाओ, तो यहां एक्स लगा रखा है, तो एक्स से देखो ये है आपका नोट गेट, तो ये हो चुका एक्स बार, ठीक है। और उसके बाद ये इसमें इनपुट चला गया, यहाँ वाई है, वाई से वाई आ गया, कोई समस्या नहीं है। अब ये कौन सा और गेट है ना, तो यहां आपको क्या मिला, ये मिला एक्स बार प्लस वाई, ओके। फिर अपन यहां से नीचे आए तो ये वाई यहां से यहां पे बेटा वाई का वाई बार हो गया, और एक्स जो है एक्स बिना किसी चेंज के ये एक्स हो गया। पर यहां आप देखो पहले ये पहले क्या करेगा इसका, ये है एंड, तो एक्स डॉट वाई बार, और उस पर फिर नॉट गेट भी है तो इसका नॉट, ये दोनों फिर यहाँ पे आ रहे हैं। फिर इसमें ये कौन सा है और प्लस, तो सबसे पहले ओरिंग होगी, तो ओरिंग के अंदर अपन इसको चेक करेंगे, तो ओरिंग देखो आप, ये बेटे जी हुआ आपका एक्स बार प्लस वाई, ठीक है।
और फिर इसमें हो रहा है ये ओरिंग का मतलब प्लस, और यहां से आपको मिल रहा है x dot y bar, clear. और ये जो आपको यहां मिल रहा है ओरिंग के बाद इसका नोटिंग भी है, नोटिंग मतलब पूरे का आपको क्या कर देना चाहिए, नोट भी कर देना चाहिए। यहां तक कोई समस्या नहीं है, आराम से आप कर लेंगे। हाँ, अब इसको सॉल्व करें। अब देखो इसको अपन सॉल्व करेंगे आगे, तो इस बार को अपन यहां से हटा दें, या आउट, आउटपुट मिल चुका है, इसको हटाएंगे तो देखिए आप एक्स बार प्लस वाई बार को अपन दोनों पे कर दें सेपरेट, प्लस को आप बदल दें, इसमें क्या हो गया बेटा जी, ये डॉट, और यहां हम लिखें एक्स डॉट वाई बार का डबल बार, क्लियर। ये अपने को यहां इसका रिजल्ट है वो मिल रहा है। हाँ, एक थोड़ा सा इसमें करेक्शन देखना कि इसका अपने को आउटपुट ये मिला था, ये आउटपुट फिर इसमें हमने कंबाइन किया था, तो यहां ये एक बार भी था बेटा जी, इसको अपन यहाँ पे पीछे छोड़ते जा रहे हैं। अब इसको आप ब्रेक करेंगे तो देखो यहाँ पहले से बार और है, ये अपने लगाया नहीं था, इसको चेक कर लें वापस। अब डबल बार है तो प्रोसेस था, तो डबल बार होने पे आप इसको हटा दो। आप पढ़ते हैं ना A double bar is equal to क्या होता है ए, इसलिए इसका वैल्यू इतना ही हो गया। इसको फिर अपन ओपन करेंगे तो इसको अपन ओपन करें तो ये हुआ देखो बेटा जी एक्स डबल बार प्लस का कर दो आप डॉट, ये वाई का हो गया वाई बार, यहां डॉट का डॉट है ही, और यहां आपको क्या मिला, ये है x dot y bar, x का डबल बार यानी x dot y bar dot x dot y bar. तो इसको अपन ऐसे कह सकते हैं एक्स डॉट एक्स और वाई बार वाई बार। अब इसके बारे में आपने डिस्कस कर रखा है, आप जानते हैं ए डॉट ए क्या होता है, ए होता है, तो ए बार डॉट ए बार भी कितना ए बार होता है। तो इससे आप सोल्व करेंगे तो हमारे पास एक्स वाई बार ये इसका आपको मिला है आउटपुट का बूलियन एक्सप्रेशन। अब इस बूलियन एक्सप्रेशन के आधार पे आप इसका आंसर निकाल पाएंगे। देखो हमारे पास जो इसका आउटपुट मिला है, आउटपुट है एक्स वाई बार। अब ये आउटपुट होना कितना चाहिए, वन। अब इस आउटपुट के वन होने के लिए डेफिनेट है कि एक्स तो कितना होने, दोनों को इन दोनों को आपको वन करना है तो वन इंटू वन ही तो आपका वन होता है ना। तो इसको ऐसे करने के लिए एक्स तो हंड्रेड परसेंट वन होना चाहिए और वाई का बार, वाई का बार कितना चाहिए अपने को वन चाहिए, इसका मतलब वाई कितना चाहिए, जीरो चाहिए, बस हो गया आंसर। तो एक्स तो आपको चाहिए बेटा जी वन और वाई कितना चाहिए अपने को जीरो, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। क्लियर। तो ये आपका बहुत शानदार क्वेश्चन था लॉजिक गेट का। बढ़े आगे। हाँ, तो अब क्वेश्चन अपन सॉल्व करते हैं बेटा जी, क्वेश्चन नंबर 55। यहाँ पूछा था output of the given logic circuit is. तो देखें सबसे पहले अपन ने यहाँ लिया ए, तो ए से ए चला गया, यहाँ पर भी ए आ चुका, यहाँ से बी है, ये बी इस तरफ चला गया, बी इस तरफ भी आ गया। ये पहले कौन सा है आपका एंड गेट, यानी ए ए बी, इसका not A B bar, clear है दोनों। इसमें आपको देखो यहाँ पहले एंड गेट है इसका, तो ये हुआ आपका ए, और इसको मैं कह सकता हूँ देखो ये A dot A bar plus B bar, only इसकी प्रोसेस को। अब देखो ये इसके साथ मल्टीप्लाई करूं मैं इसको, तो ये हुआ आपका A dot A bar plus हुआ A B bar, A dot A bar plus A B bar, ठीक है बेटे, ये दोनों आ गए। अब देखो इसके साथ फिर अपन क्या कर रहे हैं, नोट भी है, तो इस पे नोट भी आप कर सकते हो, इसका अपन नोट लेंगे, नोट आप करेंगे तो अब देखो यहां पर ये अलग प्रोसेस है, ये आपका अलग है। ए डॉट ए बार कितना होता है, जीरो, ए डॉट ए बार कितना होता है, जीरो, इसलिए अब ओनली ये पार्ट बचा, इसको अपन फिर अलग सॉल्व करेंगे, हटाएंगे, तो ये हो गया आपका देखो ए बी का बार का डबल बार है, बस ये तो जीरो हो चुका ना। अब इसको सोल्व करें आप, तो ये हुआ ए बार और प्लस बी डबल बार, और बी का डबल बार कितना होता है, बी, तो यहां आपको वैल्यू मिल रही है B plus A bar, B plus A bar, clear. तो इस वाले पोर्शन का तो आपको वैल्यू मिल चुका है यहां पर, ये वैल्यू पूरा यहां से पूरा वैल्यू आपको मिल गया है बी प्लस ए बार। अब इसके बाद देखो यहां वाले से अपन आते हैं, तो यहां ए बी का बार भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, क्लियर। और ये लॉजिक गेट कौन सा है, ओनली और गेट है, तो और गेट का मतलब हुआ कि यहां है बी प्लस ये है ए बी का बार, ये इसमें जा रहे हैं इनपुट, और दोनों मिक्स होंगे। इसको भी पहले अपन अलग से सोल्व कर लें। देखो ये हमारे पास है बी प्लस, यदि इसको अलग तोड़ दूं तो ये आपका A bar plus B bar. अब तो बी प्लस बी बार कितना होता है, बी प्लस बी बार होता है वन, तो इसको मैं ऐसे कह दूं वन प्लस ए बार, और वन प्लस ए बार भी कितना होता है वन, क्योंकि ए बार तो आप ए को जीरो पुट करें, इसको वन पुट करें, दोनों ही कंडीशन में। और वैसे एक रिजल्ट आपको ये सबको बच्चों को याद होता है कि वन प्लस ए बार है कितना है वो वन, क्लियर। अब हमारे पास इस वाला भी पार्ट आ चुका है, ये वाला भी आ चुका, दोनों का फिर क्या करना है, ये लॉजिक गेट आपका नैंड गेट, इसकी नैंडिंग प्रोसेस करनी है। तो आ जाइए साहब, इसका जो आउटपुट अपन लिखने वाले हैं, अब आउटपुट है वो क्या, देखो ये है बी प्लस ए बार, ये तो इस पहले वाले भाग का आउटपुट था। दोनों के सबसे पहले तो क्या करनी है अपने को, एंडिंग, और यहां बेटा जी इसका आउटपुट क्या था वन, येलो साहब, और ये आप कर दो इसका देखो बार। अब इसको सोल्व कर दें आप, इस बार को अपन यहां से रिप्लेस करें, हटाएंगे तो इसको ब्रेक कर दो पहले, तो B plus A bar, okay, dot का हो चुका है प्लस, और ये आपका वन का हो चुका है जीरो, और इस पे लगा दें अपन बार। अब इसको सोल्व करो तो बी बार तो बी है साहब, बी बार हो गया, प्लस का डॉट कर दो, ए का हो चुका है डबल बार, तो ए का डबल बार तो ए ही होता है, तो ए डॉट बी बार ये इसका आउटपुट हो जाएगा। इसलिए इसका आंसर कौन सा है, फोर्थ। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, हल्का सा भी इसमें आप थोड़ा सा ध्यान हटाओगे तो क्वेश्चन के गलत होने के पूरे चांस रहते हैं। ठीक है बेटे, बढ़े आगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पर। पूछा है the logic gate equivalent to the given logic circuit is, तो सर्किट है वो कौन से लॉजिक गेट के इक्विवेलेंट है वो आपको पता करना है। ये ए है तो ए का तो यहाँ ए नॉट गेट है तो ए बार है, बी है तो इसका आउटपुट क्या बेटा जी, बी बार। दोनों सबसे पहले कौन सी प्रोसेस आपकी, ये एंड, यानी A bar dot A bar dot B bar, ये होगा। फिर उसकी आपको क्या करना है, नोटिंग भी करनी है। येलो साहब ये इसका आउटपुट आ गया। तो जब आपके पास आउटपुट इसका है A bar dot B bar, तो इसको ब्रेक करो, तो ब्रेक अपन करेंगे तो ए बार पहले से पड़ा है, बी बार है, डॉट को प्लस कर दो और दोनों को इस तरह से हटा दो। डबल बार का मतलब होता है वही प्रोसेस, तो ए प्लस बी, और ए प्लस बी किसका आउटपुट होता है ये आप जानते हैं, जैसे ये और गेट होता है, इसलिए इसका आंसर बेटे जी थर्ड क्या हो जाएगा इसका, और गेट। नेक्स्ट में पहुंच जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप 57, 57 भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। ये पूछा था truth table for the circuit given in the figure is, ये वो क्वेश्चन है जो NEET में सबसे ज्यादा बार रिपीट हुआ हुआ है। आप 2010 से लेकर के 18 तक क्वेश्चन देख लो JEE Main में, और इनमें इसी प्रकार के सर्किट को बहुत ज्यादा बार रिपीट कर रखा है। ठीक है बेटे, तो आ जाइए, the truth table for the circuit given in the figure is, तो इसमें ये है ए, ए से यहां तक तो ए चला गया, बी से बेटा जी बी है, यहां पर भी कौन सा ए है, तो इसको अपन सॉल्व करें तो ये तो कौन सा और गेट है, तो ये हो गया ए प्लस बी, यहां से ए आ रहा है, ये आपका है कौन सा पहले ओरिंग, तो ओरिंग का मतलब आप लिखो, सॉरी एंडिंग प्रोसेस से पहले ए कर दें इसमें, तो ए डॉट ये बेटा जी है A plus B, A plus B, और इसका अपन कर देते हैं नॉट, ये इसका आउटपुट है। इसको अपन सॉल्व करें, बार को हटाओ आप, तो ये ए बार ये कर दो प्लस, और ये है आपका ए प्लस बी का बार, समझे। अब इसको अपने को अलग से सॉल्व करना है, तो ए प्लस बी का बार भी आप इसको हटाओगे तो देखो ये आपके पास वैल्यू है ए बार प्लस, इसको अपन हटाते हैं अलग से तो हमारे पास वैल्यू आती है ए डॉट बी, ये इसका बार, सही है। हाँ जी, अब इसकी अपने को ये आउटपुट मिल चुका है भाई, ओनली आपको इसकी बनानी है ट्रूथ टेबल। तो देखें A B zero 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 one one zero one one, A bar, इसका पहले ए बार आप निकाल लें। ए बार तो कितना, इसका जस्ट इन्वर्स कर दूं तो ये आपका वन वन जीरो और जीरो। फिर आपको चाहिए ए प्लस बी का बार, तो ए प्लस बी ये आपका जीरो का बार, यानी मैं लिख दूं इसको ए प्लस बी का बार, ठीक है। तो ए प्लस बी का बार अपन देखें, जीरो जीरो आपका जीरो का बार कितना, वन, जीरो वन, वन का बार जीरो, जीरो वन वन, वन का बार बेटा जी, वन का बार जीरो, वन वन कितना वन, इसका बार भी कितना जीरो। ओके, अब ए बार हमारे पास है, ये भी हमारे पास है, इन दोनों का ओनली ओरिंग, यानी इन सबको आपको ऐड करना, तो इसका आउटपुट अब क्या मिला है, इन सब का ओरिंग करनी है आपको, तो इसकी ओरिंग देखो वन वन जीरो और जीरो, वन वन जीरो और जीरो। तो पहले ये भी चेक करना है इसमें कि ए और बी जो मैंने ले रखे हैं वही उसी रूप में है क्या, ये सब चेक करने के पश्चात इसका आप निकालें आउटपुट, और देखें इसका सेकंड आंसर आपको बिल्कुल सटीक मिल रहा है। ठीक है बेटे, बढ़े आगे। क्वेश्चन नंबर 58, 58 भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। पूछा है which of the following gives a reversible operation. Reversible operation का मतलब होता है नोटिंग। नोटिंग कौन कर रहा है, नोट गेट कौन बना रहा है। तो नोट गेट तो इसमें देखो आप, ये नोट गेट ही तो है, ये कन्वर्जन है किसका, ये कन्वर्जन है नोर से नोट का। देखें जैसे इसमें ये मान लो इसको मैं ए इनपुट ले रहा हूं, ये आपका ए, ये भी आपका ए, और इसमें ये सबसे पहले हाँ इसका और गेट यानी ए प्लस ए, और ए प्लस ए तो क्या होता है आपका ए, फिर इसमें नोटिंग हो रहा है तो यहाँ आउटपुट क्या मिल गया अपने को ए बार। ये नोट गेट की प्रोसेस होती है, समझे। तो यहाँ बन गया आपका नोट गेट। इसी तरह से अपन बढ़े आगे क्वेश्चन नंबर 59 देखो, Boolean relation at the output stage Y for the following circuit. इसके लिए आउटपुट कितना है, इसका वापस अपने को आउटपुट ही पूछा है। यदि आपने ढंग से पढ़ा हो तो ये जो इसका लॉजिक गेट का पार्ट है ये होता है आपका और गेट, जिसमें दो पीएन डायोड होते हैं, यहां पर एक आपके रेजिस्टेंस है। अगर मैं यहाँ पे एक सेल जोड़ता फाइव वोल्ट का, फाइव वोल्ट का अपन सेल और ऐड कर देते और इसको अपन रिवर्स कर देते तो ये बन जाता आपका एंड गेट। पर अभी फिलहाल कौन सा और गेट है, और गेट है, तो यहां इसका आउटपुट आपको मिला है, देखो यहां आपको इसका आउटपुट मिला है ए प्लस बी, और ये आप अच्छे से पढ़ते हो ये कौन सा नोट गेट है, तो ओरिंग के पश्चात इसका नोटिंग और हो गया, यानी इसका y हमें क्या मिलना है, a plus B का बार। तो आप इसको ऐसे कह सकते हो A bar dot B bar. ठीक है साहब, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड।
बढ़े क्वेश्चन 60 और इस पार्ट का ये लास्ट क्वेश्चन है, पढ़ लें इसको। तो in the given circuit value of Y is, check करो भाई, यहाँ आपने वन ले रखा है तो ये कौन सा आपका नोट गेट, तो नोट गेट होने पर इससे तो क्या मिला अपने को जीरो, इस तरफ भी जीरो है, ये भी जीरो है, यहां भी जीरो आया। अब जीरो कौन से नोट गेट में है, तो ये मिल गया आपको इसका इनवर्स वन, यहां जीरो जीरो, तो ये दोनों जीरो इंटू जीरो कितना जीरो, जीरो का नोट गेट क्या हो गया वन, ये आपको यहां से वन मिल रहा है, ये वन यहां से होते होते देखो ये वन आ चुका। अब ये जीरो आप ले रहे हैं, ये जीरो आ गया भाई। ध्यान दें आप, ये कौन सा पहले एंड गेट, तो जीरो इंटू वन कितना, यहां से आपको मिला जीरो, जीरो सी कौन सा नोट गेट, तो ये हो गया आपका वन, वन यहां से चला, ये आया वन। अब वन इंटू वन, सबसे पहले यहाँ वन इंटू वन हो रहा है, वन इंटू वन तो वन होता है, और वन इंटू वन का वन है, फिर इसमें कौन सा नोट गेट और हो गया, तो भाई हमारे पास कितना है वन का नोट बोले तो जीरो, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा जीरो। ठीक है बेटे, तो ये इस तरह से आपका जो सेकंड पार्ट अपन डिस्कस कर रहे थे वो कंप्लीट हो चुका है। अब ध्यान करें जो ये थर्टी क्वेश्चंस हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको ढंग से आप सॉल्व करें, ट्रीट करें, और ट्वेंटी ट्वेंटी के प्लेयर्स हैं वो बहुत शानदार इससे बेनिफिट उठा सकते हैं। ठीक है, तो समाप्त करते हैं अपन इसको यहीं पर। ओके, जय CLC.